सबी देश्वाशों को मेरी रामरा पिछले कुछ दिनों से मैंने एक दो टिवीट किए थे उसके बाद सी काफी लोग मुझे फेस्बूक मैसेंजर पर वाट्सप पे और ट्वीटर मैसेंजर के उपर गलत गलत मैसे दे रहे हैं और पुछ लोग पौन करके भी धंकिया दे रहे हैं तो उन लोगों को मैं एक बात कहना चाहते हूं कि कान खोल कर एक बात सुन लो और दिमाग में बठा लेना कि मैं कोई जारा वसिम नहीं हूं कि तुम्हारी दंकियों से डर कर घर पे बैट जाओंगी मैं तुम्हारी धंकि अभी भी काय हों और आगे भी रहूंगी क्योंकि मैंने शिर्ण लोगों के बारे में लिखा है चिन्हों ने करोना शंकर視 किर्मन को फैला आप लोगों से पूछ साहते हूं क्या तबलीव की जमाथ वाले अभी भी No one पे नहीं बने हुए क्या तबलीव की जमाथ वालों की संख्या अभी भी number one पर नहीं है क्योंकि अगर तभलीकी जमात वालों ने करोना संकर्मन को नहीं फैलाया होता तो अब तक लोग डाउन भी खुल गया होता और हिन्दुस्तान किसे करोना भी हार गया होता तो जिन लोगों को सथ tod सुदार ले नहीं तो सथ सुनने की आदत डालने Thank you so much जै हिंद, जै भारत सभी देशवाशों को मेरी राम राम पिसले कुछ दिनों से मैंने एक दो टिवीट किये थे उसके बाद से काफी लोग मुझे Facebook मेसेंजर पर वाट्शप पर Twitter मेसेंजर के उपर गलक गलक मेसि दे रहे हैं गालिया दे रहे हैं और कुछ लोग प्होन कर के भी धमकिया दे रहे हैं तो उन लोगों को मैं एक बात कहना चाहते हूँ कि कान खोल कर एक बात सुनलो और दिमाग में बठा लेना कि मैं कोई जारा वसिम नहीं हूँ कि तुम्हारी दंकियों से डर कर घर पे बैठ जाऊंगी मैं तुम्हारी दंकियों से नहीं डरने वाली असली बभीता होगाट हूँ अपने देश के लिए हमेशा लड़ी हूँ और ऐसे ही अपने देश के लिए लड़ती रहूंगी और ब लोगों से पूछना चाहते हूं क्या तबलीकी जमात वाले अभी भी नंबर वन पे नहीं बने हुए क्या तबलीकी जमात वालों की संख्या अभी भी नंबर वन पे नहीं है क्योंकि अगर तबलीकी जमात वालों ने करोना शंकर्मन को नहीं फैलाया होता तो अब तक लोग अरान भी खूल गया होता और हिंदुस्तान से करोना भी हार गया होता तो जिन लोगों को सुनने प्रोब्लम है तो वो लोग एक बात और सुन ले कि मैं हमेशा सच बोलती रहूँ और लिखती रहूँ अगर आप लोग सच सुनना पसंद नहीं करते तो या तो अपने आदत सुधार लें नहीं तो सथ सुनने की आदत डालें थैंक यू सो मज चैहिंद चैह भारत सभी देशवाश्यों को मेरी राम राम पिसले कुछ दिनों से मैंने एक दो टिवीट किये थे उसके बाद सी काफी लोग मुझे फेस्बुक मैसेंजर पर वाट्सप पे और टिवीटर मैसेंजर के उपर गलक गलक मैसी दे रहे हैं गालिया दे रहे हैं और कुछ लोग पौन करके भी धंकिया दे रहे हैं तो उन लोगों को मैं एक बात कहना चाहते हूं कि कान खोल कर एक बात सुन लो और दिमाग में बठा लेना कि मैं कोई जारा और मैंने जो ट्वीट किया उसमें कुछ भी मैंने गलत नहीं लिखा है मैं अपने ट्वीट पे अभी भी कायम हूं और आगे भी रहूंगी क्योंकि मैंने शिरफ उन लोगों के बारे में लिखा है जिन्होंने करोना संकर्मन को फैलाया है आप लोगों से पूछना चाहते क्या तबलीकी जमात वाले अभी भी नंबर वन पे नहीं बने हुए क्या तबलीकी जमात वालों की संख्या अभी भी नंबर वन पे नहीं है क्योंकि अगर तबलीकी जमात वालों ने करोना संकर्मन को नहीं फैलाया होता तो अब तक लोग डाउन भी खुल गया होता और हि आप लोग सथ सुनना पसंद नहीं करते तो या तो अपने आदत सुधार ले नहीं तो सथ सुनने की आदत दाले थैंक यू सो मच जय हिंद जय भारत